भारतीय संस्कृति में यज्ञ, योग एवं आयुर्वेद जैसी अमूल्य विद्याएँ हैं, जिसका मूल है वेद। इतिहास की ओर दृष्टि डालें तो भगवान राम, भगवान कृष्ण से लेकर राजा महाराजाओं, ग्रामवासियों व अरण्यवासी ऋषियों की कुटियों तक नित्य व नैमित्तिक यज्ञों का प्रचलन देखने को मिलता है।
ॐ अग्निमीळे पुरोहितं यज्ञस्य देवमृत्विजं होतारं रत्नधातमम्। सर्वरक्षक परमपिता परमात्मा को याद करते हुए, उनको प्रणाम करते हुए, नमन करते हुए, वंदन करते हुए आज संपूर्ण विश्व इस 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मना रहा है। पिछले 5 दशकों से यह निरंतरता के साथ सिलसिला चला आ रहा है। आज जिस विकास की अंधी दौड़ में मनुष्य समाज ने जो इस प्रकृति को हानि पहुंचाई है, भूमि प्रदूषण, जल प्रदूषण, वायु प्रदूषण से लेकर के अनेक प्रकार के प्रदूषण, और जिसके कारण से मनुष्य और मनुष्यतर जड़ चेतन संपूर्ण जगत आज बहुत ही बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। आज केवल मात्र वायु प्रदूषण के कारण पूरी दुनिया में 70 लाख से अधिक लोग मौत के मुंह में समा जाते हैं। केवल वायु प्रदूषण, जिसको हम कहते हैं जो प्राण वायु है, जो हमें जीवन देता है, वही आज जीवन ले रहा है।
बड़े नगरों में, बड़े शहरों में रहने पर, एक साल बड़े शहर में रहने पर एक साल से लेकर के छह छह साल तक की उम्र कम हो जाती। इतनी यह वायु जहरीली हो चुकी। और उसके कारण से सत्तर लाख लोग और उसके कारण होने वाली बीमारियाँ और उन बीमारियों के कारण होने वाले मेडिकल खर्च को देखें तो हज़ारों हज़ारों करोड़ रुपए बेहिसाब हो रहा है। और इतना ही नहीं, दूसरा माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस जन्य जितने भी इंफेक्शन से लेकर के बीमारियाँ और अलग अलग उपद्रव होते हैं। WHO के आंकड़ों के अनुसार देखें तो लगभग पौने दो करोड़ लोग, ये छोटा आंकड़ा नहीं है, पौने दो करोड़ लोग मौत के मुँह में समा जाते हैं केवल माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण के कारण। इसी प्रकार से आज एक और नई समस्या उभर करके सामने आई है, रेडिएशन। रेडिएशन के कारण नर्वस सिस्टम का वीक होना, स्मृति शक्ति का ह्रास होना, स्ट्रेस, तनाव, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन से लेकर के मस्कुलर डिस्ट्रोफी से लेकर के एमएनडी तक के जानलेवा खतरनाक और कैंसर जैसे भी रोग अधिक रेडिएशन वाले वायुमंडल में रहने से हो जाते हैं। और आज हम एक रेडिएशन के जाल के बीच में जी रहे हैं और छोटी छोटी चिड़िया, मधुमक्खियाँ आदि इस रेडिएशन के कारण विलुप्त हो रहे हैं। और वर्तमान जो रिसर्च आंकड़े बता रहे हैं कि आज वर्तमान में जिस प्रकार से वायु प्रदूषण आदि जो प्रदूषण का सिलसिला चला हुआ है, यदि ऐसा ही यदि दो 2030 तक चला तो 2030 तक में धरती पर 30 प्रतिशत प्रजातियाँ विलुप्त हो जाए। 30 प्रजातियाँ नहीं, 30 प्रतिशत प्रजातियाँ। ये बहुत बुरी और कंपाने वाली यह सूचना है। इतना ही नहीं, ना जाने कितनी कितनी हानियाँ आज यह प्रकृति उठा रही है। ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन परत का क्षरण, वायु प्रदूषण, रेडिएशन, अनेकों प्रकार की अलग-अलग बीमारियाँ। आज मानव समाज एक ऐसी धारा पर चल चुका है जिसके कारण मनुष्य ही नहीं, मनुष्यतर जड़ चेतन जगत संपूर्ण बुरी तरह से प्रभावित हुआ है। और आज भारत जैसे देश में 40 प्रतिशत नदियाँ सूख चुकी, 40 नदियाँ नहीं, 40 प्रतिशत नदियाँ सूख चुकी है। 45 प्रतिशत भूगर्भ जल स्तर नीचे जा चुके हैं। एक और जहाँ पानी का संकट, वहीं जिस वायु के बिना हम दो मिनट से भी अधिक ज़िंदा नहीं रह सकते, वो वायु का संकट, वह भी जहरीली हो चुकी। आखिर इन सब के बीच में हम अपने जीवन को कैसे सुरक्षित करें, कैसे हम अपने आने वाली पीढ़ियों को सुरक्षित करें।
तो उसके लिए हमें फिर से अपनी संस्कृति की शरण में हमें जाना पड़ेगा। संस्कृति मानव समाज की जड़ होती है, जैसे पेड़ की जड़। पेड़ अपनी जड़ को छोड़ देता है तो समूल नष्ट हो जाता है, सूख जाता है, अपने अस्तित्व को खो बैठता है। ऐसे ही मानव समाज जब अपनी संस्कृति को छोड़ देता है तो वैसे ही सूख जाता है, अपने अस्तित्व को खो देता है। इसलिए आइए हम सब इस विश्व पर्यावरण दिवस पर संकल्प करें, हम फिर से अपनी मूल संस्कृति की ओर लौटे, याज्ञिक संस्कृति की ओर लौटे, वैदिक संस्कृति की ओर लौटे और वृक्षारोपण, पेड़ पौधे हम अपने घरों में लगाए, अपने आँगन में लगाए, अपने खेतों में लगाए, रोड के किनारों पे लगाए, जहाँ पे अवसर मिले हम कहीं अवसर ना चुके पेड़ पौधे आदि लगाने का, और हम संकल्प पूर्वक केवल लगा करके छोड़ नहीं देना, उसको उछेरना, उसको बड़ा करना, जब तक वो अपने दम पर समर्थ ना हो जाए तब तक। अन्यथा वो भी हम एक अत्याचार कर रहे हैं, जैसे बच्चों को पैदा करके छोड़ दे तो क्या है, ऐसी ही हालत पेड़ पौधों के साथ आज हो रही है। बहुत बड़ी योजनाएँ बनती है, बहुत बड़े मात्रा में वृक्षारोपण से लेकर के अलग-अलग चीजें होती हैं। एक बार पौधे लगा दिए, पानी लगा दिया और छोड़ करके चले जाते, वो वैसे ही सूख जाते हैं। तो ऐसा काम ना करके हम पूर्ण उसकी आयु को समर्थ बनाने का योजना के साथ हम वृक्षारोपण करें और साथ में हम अपने घर में, अपने परिवार में हम यज्ञ करें, हवन करें, अग्निहोत्र करें। आपको जानकर के आश्चर्य होगा, यज्ञ करने पर जो गैसें बनती है, एथिलीन ऑक्साइड, प्रोपिलीन ऑक्साइड से मल्टीपल कई सारी गैसें, वो गैसें जब वायु के अंदर आती है और वायुमंडल के अंदर पहले से ही बहुत सारी गैसें मौजूद होती है, वो दोनों जब आपस में मिलती हैं तो एक फोटो केमिकल प्रोसेस चलता है। आप सब जानते हैं फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया को। यह पेड़ पौधों के हरेपन, जिसको हम क्लोरोफिल कहते हैं, क्लोरोफिल के ऊपर सूर्य की किरणें जब पड़ती है तो वायु के अंदर जो कार्बन डाइऑक्साइड के बॉन्ड होते हैं वो टूटते हैं और टूटने पर उस कार्बन को अपना आहार बना लेते हैं और ऑक्सीजन को रिलीज कर देते हैं। यह होती है फोटोसिंथेसिस प्रक्रिया। ऐसे ही एक दूसरी प्रक्रिया होती है फोटोकेमिकल प्रोसेस। उस फोटोकेमिकल प्रोसेस के परिणाम स्वरूप जो हानिकारक गैसें हैं, जो घातक गैसें हैं, SOX, NOx, CFC, chlorofluorocarbon जिसको कहते हैं, जो इस ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन परत के क्षरण से लेकर के जो मनुष्य को भी, जो 70 लाख से अधिक लोग वायु प्रदूषण के कारण मौत के मुंह में समा जाते हैं, उसके लिए कारणभूत जो जहरीली हानिकारक गैसें हैं, उन गैसों को भी न्यूट्रलाइज कर देता है। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। डॉक्टर ओम प्रकाश पांडे नासा में अंतरिक्ष वैज्ञानिक के रूप में कार्यरत, उन्होंने कई सारी रिसर्च करके उन्होंने भी इन बातों को बताया और कहा कि इस फोटोकेमिकल प्रोसेस के परिणाम स्वरूप जो हानिकारक गैसें होती हैं वो खत्म हो जाती है। एक बार मात्र यज्ञ करने पर 100 यार्ड क्षेत्र अर्थात 100 मीटर का अराउंड जो एरिया है उसके अंदर आने वाले 23 दिन पर्यंत वायु प्रदूषण, जिसको हम पॉल्यूटेंट गैसें कहते हैं, वो गैसें वहां पे आती हैं तो वो भी न्यूट्रलाइज हो जाती है। डॉक्टर स्वामी सत्य प्रकाश, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, उन्होंने भी इन बातों को विशेष रूप से दोहराया। और ना जाने कितने आज आप इंटरनेट के ऊपर सर्च कर लिया, सैकड़ों ऐसी रिसर्च पेपर, रिसर्चें हैं अलग-अलग संस्थानों की, अलग-अलग लोगों की, जो बताती है एसओएक्स, एनओएक्स आदि जो हानिकारक गैस है और जो पार्टिकल हैं जिसके कारण आज हम बहुत बुरी तरह से प्रभावित हो रहे हैं, वो पार्टिकलों को भी कम करती है। और डॉक्टर अल्बर्ट कुर्जर, एक वैज्ञानिक, एक साइंटिस्ट ने कहा कि वायुमंडल के अंदर दो प्रकार के कण होते हैं, धन आवेशित कण और ऋण आवेशित कण। धन आवेशित कण जहां पे भीड़भाड़ इलाका है, जहां शहरीकरण, औद्योगिकीकरण है, वहां पे विशेष रूप से पाया जाता है। उस वायुमंडल में रहने से हमारे शरीर के अंदर ब्लड सीरोटिन बढ़ जाता है, हमारी बॉडी एसिडिक होती है और उसके कारण अनेक प्रकार की बीमारियां होती है और कोई बीमारी का इलाज करते हैं तब भी वो बहुत दुसाध्य हो जाता है। और इसी प्रकार से एक ऋण आवेशित कण होते हैं जहां पे जंगल है, पेड़ पौधे लगे हुए हैं, नदी के किनारे हैं, पहाड़ी क्षेत्र है, समुद्र के तट है, वहां विशेष रूप से ऋण आवेशित कण पाए जाते हैं और उस प्राधान्य वायुमंडल में रहने पर हमारे शरीर के अंदर ब्लड सीरोटिन की मात्रा कम होती है, उसके कारण हमारी बॉडी अल्कलाइन बनती है और उसके कारण से जो होने वाले रोग हो पहले तो होते ही नहीं और कोई रोग हो भी गया तो उसे बहुत कम समय में ही छुटकारा मिल जाता है। यह भी अपने आप में एक बहुत बड़ी विशेष बात है। और प्रति सेंटीमी-, एक सेंटीमीटर एयर के अंदर जहां पे घना जंगल होता है वहां 200 से 400 ऋण आवेशित कण पाए जाते हैं। और जिस स्थान पे, जिस जगह पे हम प्रतिदिन यज्ञ हवन अग्निहोत्र करते हैं, उस स्थान पर दो प्रति सेंटीमीटर में 200 से 400 ऋण आवेशित कण पाए जाते हैं। अर्थात यदि हम अपने घर के अंदर इतना छोटा सा हवन अग्निहोत्र प्रतिदिन यदि हम करते हैं 10 मिनट, तो हम जैसा जंगल का वायुमंडल होता है ऐसा वायुमंडल हम स्वयं अपने हाथों से अपने घर के अंदर हम निर्मित कर सकते हैं। ये बहुत बड़ी बात, वायु प्रदूषण को ठीक करना। ऐसे ही माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण, बैक्टीरिया, वायरस, फंगस से लेकर के कितनी सारी अलग-अलग बीमारियां और कितने सारे प्रकार के अलग-अलग रोग पैदा होते हैं। और आज माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण, जैसे मैंने कहा, पौने दो करोड़ लोग मौत के मुंह में समा जाते हैं। ये पौने दो करोड़ लोग जो मौत के मुंह में समाते हैं, उसके लिए जो कारणभूत बैक्टीरिया, फंगस आदि होते हैं, उन बैक्टीरिया, फंगस आदि को हमने लिया और पतंजलि रिसर्च इंस्टीट्यूट में हमने कई सारी रिसर्चें की और ये आप देख रहे हैं वो रिपोर्टों को मेरे सामने, और उसमें हमने पाया कि जो पौने दो करोड़ लोग मर रहे हैं, जिस कारण से उसके लिए जो कारणभूत बैक्टीरिया आदि होते हैं, वह बैक्टीरिया आदि नष्ट हो जाते हैं, दूर हो जाते हैं, मर जाते हैं। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। आप देखिए ये सारे जो अलग-अलग जो बैक्टीरिया होते हैं इस स्लाइड के ऊपर आप देख पा रहे हैं। तो इस प्रकार से ये जो अलग-अलग जो बैक्टीरिया होता है उसको दूर करने के लिए यह यज्ञ हवन और यज्ञ हवन के बाद अलग-अलग हविर द्रव्यों से धुनी करना, उससे यह दूर होता है। और उसका हमने केमिकल एनालाइज करके भी देखा है। <clears throat> ये आप देख रहे हैं इसके अंदर अलग-अलग कंपोनेंट्स होते हैं जो anti cancerous, anti microbial activity से लेकर के एंटी इन्फ्लेमेटरी से लेकर के जब हम बीमार हो जाते हैं और डॉक्टर के पास जाते हैं और जब रोगी होते हैं तब जो अलग-अलग इलाज के लिए हम अलग-अलग औषधियां लेते हैं और उसके अंदर जो कंपोनेंट, जो तत्व ठोस रूप में होते हैं वही के वही गैस फॉर्म में हमें एक साथ मल्टीपल परमिसिबल लिमिट के अंदर हमें प्राप्त होते हैं यज्ञ के माध्यम से। और यज्ञ एक नैनो टेक्नोलॉजी ये आप देख रहे हैं इस स्लाइड के अंदर। इसमें जो यज्ञ से निकलने वाले कण होते हैं उसको हमने देखा, यह नैनो स्केल पार्टिकल होते हैं। अर्थात आज जो मॉडल मेडिकल साइंस चिकित्सा के क्षेत्र में नैनो टेक्नोलॉजी के ऊपर जा रहा है, ऐसा ही नहीं हर क्षेत्र में जा रहा है। हमारे ऋषियों ने हमें ऐसा सरलतम नैनो टेक्नोलॉजी के रूप में हमें प्रदान किया है यह यज्ञ हवन अग्निहोत्र। इस यज्ञ हवन अग्निहोत्र के अंदर जो हम आहुतियां देते हैं जड़ी बूटियों की, गाय के घी की आदि, और नैनो पार्टिकल्स के रूप में कन्वर्ट होते हैं और नैनो पार्टिकल हमारे श्वास के माध्यम से लंग्स तक, लंग्स के माध्यम से हमारे ब्लड तक और ब्लड के माध्यम से हमारे पूरे शरीर में जाकर के हमारी चिकित्सा करने का कार्य करते हैं। ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है। और अभी कई सारी ऐसी रिसर्च है, कई सारी ऐसी चीजें सामने आई है और हम लगातार इसको कर रहे हैं। और आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि जो हमारे शास्त्रों में बताया वही रिसर्चों में भी हमने पाया है और वैसा का वैसा हमने प्रैक्टिकली जिन लोगों ने यज्ञ को अपनाया, यज्ञ चिकित्सा को अपनाया, उसमें हमने प्रैक्टिकली पाया है। आप स्वामी यज्ञदेव यूट्यूब चैनल के ऊपर जाकर के आप देखेंगे, हमने पूरी प्लेलिस्ट अलग-अलग विषयों को लेकर के बनाई, यज्ञ प्रशिक्षण से लेकर रोगानुसार हवन सामग्रियों से लेकर के अलग-अलग चीजों के लिए। और वहां पर यज्ञ चिकित्सा से प्राप्त जो स्वास्थ्य लाभ के साधक हैं उनके साक्षात अनुभव भी दिए हैं और भी बहुत सारा कुछ दिया है। तो हम विशेष करके इस यज्ञ को, इस हवन को, अग्निहोत्र को हम अपनाएं। ये आप देख रहे हैं इस सुश्रुत संहिता के अंदर विषग्न धूप करके एक जड़ी बूटियों का सम्मिश्रण बताया। कहा धूमे अनिले वा विष संप्रयुक्ते है खगाः समार्ता प्रपंति भूमौ। कहा कि जब वायु प्रदूषित हो जाती है, जहरीली हो जाती है, विष से युक्त हो जाती है, पंछी उड़ते हुए थक जाते हैं, नीचे गिर जाते हैं और लोगों को कास प्रतिसाय शिरोरुजुश्च, कास मानी खांसी हो जाना, प्रतिसाय जुकाम आदि हो जाना, नासिका में जलन होना, गले में खराश और गला खराब हो जाना, आंखों में जलन होना, ये जिसको हम कहते हैं कि एयर पोल्यूशन जब बढ़ जाता है, जहरीली वायु हो जाती है और उसका जो दुष्प्रभाव होता है, आप सब देखते देखते हैं जब वायु प्रदूषण शहरों में बढ़ जाता है तो ये सारी कॉम्प्लिकेशन, श्वास लेने में तकलीफ होना आदि आदि होने लगता है। तो ऐसी स्थिति जब बने तो उस समय कहा विषग्न धूप, अर्थात लाख, हल्दी, अतीस, हरड़, मोथा, निर्गुंडी, इलायची, तालिसपत्र, तगर, पुष्करमूल, कूठ और फूल प्रियंगु, ये कुछ ऐसी विशेष औषधियां, उन विशेष औषधियों का सम्मिश्रण करके विषग्न धूप ये पतंजलि योगपीठ से हमने ये तैयार किया है। इसमें सारी जड़ी बूटियों का सम्मिश्रण करके इससे हवन करना और हवन के बाद जो अंगारे होते हैं उन अंगारों के ऊपर इन जड़ी बूटियों का डाल करके उसकी धुनी करना, और ऐसा करने पर जो एयर पोल्यूशन है, वायु प्रदूषण है, जो जहरीली वायु है, वह भी दूर हो जाती है। ये हमारे प्राचीन ग्रंथों में, आयुर्वेद आदि ग्रंथों में भी इस बात को विशेष रूप से बताया गया। तो आप इसका विशेष रूप से विषघ्न धूप का प्रयोग कर सकते हैं। और आज पर्या, विश्व पर्यावरण दिवस है, आज ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन परत का क्षरण से लेकर वायु प्रदूषण से लेकर के ग्लेशियरों का पिघलने से लेकर के ना जाने कितनी कितनी समस्या है। आज हम सब मिलकर के एक संकल्प करें, हम सब प्रतिदिन छोटा सा यज्ञ अपने घर में जरूर करें। यज्ञ करने पर माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण से बचाव होगा, केमिकल प्रदूषण से हमारा बचाव होगा, रेडिएशन से। डॉक्टर वाई के विजय जी राजस्थान जयपुर यूनिवर्सिटी में उन्होंने कई सारी रिसर्च पूज्य स्वामी कृष्णानंद सरस्वती जी के निर्देशन में करके उन्होंने पाया कि जो एटॉमिक रेडिएशन होता है वह भी यज्ञ करने पर जो एरोमेटिक्स ऑयल्स, उड़नशील तेल और उसके साथ साथ ऑर्गेनिक पार्टिकल्स जब वायुमंडल के अंदर आते हैं तो वह रेडिएशन भी दूर हो जाता है। Doctor Mamta Saxena ji central pollution government board के साथ मिलकर के जो उन्होंने कार्य किया उसमें उन्होंने पाया जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन होता है, जो मोबाइल टावरों से लेकर के मोबाइल से लेकर के हमारे घर के अंदर केबल्स, बोर्ड, टीवी, फ्रिज आदि होते हैं, उससे जो निकलने वाले रेडिएशन होते हैं उन रेडिएशनों को भी दूर करता है यह यज्ञ। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है, जो पूरी दुनिया जिस समस्याओं से जूझ रही है उसका समाधान है रेडिएशन से बचने के लिए, उसका समाधान है वायु प्रदूषण से बचने के लिए, उसका समाधान है माइक्रोबायोलॉजिकल प्रदूषण से बचने के लिए। और ये तीन पूरी विश्व की सबसे बड़ी समस्या है। और चौथी समस्या है इसके कारण होने वाली अनेक प्रकार की अलग-अलग बीमारियां और उन बीमारियों के कारण से होने वाली मौतों का आंकड़ा और मेडिकल खर्च को देखें तो बेहिसाब है, और उसको भी हम ठीक कर सकते हैं इस यज्ञ चिकित्सा के माध्यम से। एक यज्ञ एक नैनो टेक्नोलॉजी है, यज्ञ एक सुपर साइंस है, यज्ञ मानवीय चेतना का उत्कर्ष कर हमें अति मानस चेतना की ओर अग्रसर करता है। यज्ञ पंचभूतात्मक इस पिंड से लेकर के पंचभूतात्मक इस संपूर्ण ब्रह्मांड में स्वास्थ्य और संतुलन कायम करने की सबसे बड़ी देवीय विधा और विद्या है। अयम यज्ञो विश्वस्य भुवनस्य नाभिका, यह यज्ञ संपूर्ण भूमंडल, संपूर्ण ब्रह्मांड की नाभि है। तो आइए इस प्रकृति मां के पोषण के लिए, इस प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करने के लिए आज हम सब लोग हमारे आदरणीय भ्राता शिषपाल जी, जो गुजरात योग बोर्ड के चेयरमैन हैं, वो भी हमारे साथ आज जुड़े हुए हैं। और आज गुजरात योग बोर्ड के जितने भी योग टीचर हैं, वह भी सब हमारे साथ जुड़े हुए हैं। इसी प्रकार से हमारे भारत स्वाभिमान, महिला पतंजलि योग समिति योग समिति से लेकर के किसान सेवा समिति के हमारे पाँचों संगठनों से, पूरे देश भर से अलग अलग जगहों से हमारे सारे भाई बहन जुड़ रहे हैं। विशेष रूप से हमारे आदरणीय ईश आर्य जी, हरियाणा राज्य के हमारे राज्य प्रभारी जी, वो भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं और उसके साथ साथ उनकी पूरी टीम इसी प्रकार से हमारे तेलंगाना से आदरणीय भाई किशोर भाई जी और आदरणीय हमारे नंदनम कृपाकर जी से लेकर के, उनकी पूरी टीम से लेकर के और अलग अलग जगहों से हमारे मुंबई से आदरणीय भाई सुरेश यादव जी, हमारे आदरणीय राज्य प्रभारी जी और उसके साथ साथ श्रवण गुप्ता जी, निर्मला गुप्ता जी से लेकर के हमारे आदरणीय माता नेहा माता जी से लेकर के, सुरेश भाई जी से लेकर के, नरसिंह भाई जी से लेकर के सब लोग जो यज्ञ की सेवा में निरंतरता के साथ अपनी सहभागिता, अपनी भूमिका निभा रहे हैं, उन सबको मैं नमन, वंदन, प्रणाम करता हूँ। आइए हम सब मिलकर के इस यज्ञ को स्वयं अपनाएँ, औरों को अपनाने के लिए प्रेरित करें और आज विश्व पर्यावरण दिवस पर हम संकल्प करें, इस वैश्विक महामारी के लिए यह यज्ञ एक अपने आप में एक बहुत बड़ा सक्षम साधन है। और आप देखेंगे आने वाले कुछ ही समय में जिस प्रकार से पतंजलि योगपीठ से रिसर्च है और जिस प्रकार से सारे कार्य चल रहे हैं, आने वाले एक समय में यज्ञ भी पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा विषय होगा और इस वैश्विक महामारियों के प्रति अपने आप में एक मिसाल साबित होगा। और आज वर्तमान में इसके माध्यम से जो रिजल्ट सामने आ रहे हैं उसमें भी ये सारी बातें सामने आ रही हैं। तो आइए अब हम सब लोग सबसे पहले इस यज्ञ की महिमा तो हम सुन ही रहे थे, अब यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं, अग्निहोत्र करते हैं। सभी लोग सीधा बैठते हुए पहले हम मंगलाचरण करेंगे और आप सभी लोगों ने पूरे यज्ञ की पूर्व तैयारी कर ली होगी। हवन कुंड, हवन कुंड के अंदर नीचे छोटी छोटी समिधा डाल दी, उसके ऊपर थोड़ा सा रोई लगा दी, उसके ऊपर दो खड़ी समिधाएँ लगा दी, उसके बाद थोड़ा सा गाय का घी हमने डाल दिया है और उसके ऊपर एक दो टिकिया कपूर की पाउडर करके बुरक दी, डाल दिया है और तीन समिधाएँ अलग से ये ले ली है और इन तीन समिधाओं को गाय के घी से भिगा करके हमने रख ली है समिधा दान के लिए। एक प्लेट के अंदर हमने हवन सामग्री ले ली है जो जड़ी बूटियों की हम आहुति देंगे। एक पात्र घी का जिसके अंदर गर्म किया हुआ हमने गाय का घी ले लिया है जिसकी हम विशेष आहुति देंगे। एक श्रुवा लंबी डंडी वाला चम्मच जिसके माध्यम से हम घी की आहुति देंगे। एक दीपक, दीपक के अंदर हमने बाती लगा दी है और ये दीप प्रज्वलन हम पहले करते हैं। थोड़ा सा कपूर अपने पास में रख ले, अग्न्याधान आदि के लिए वेदी के मध्य में हम अग्न्याधान करेंगे। एक माचिस रख ले।
छोटे से एक आचमन पात्र के अंदर जल, एक चम्मच और एक छोटी सी प्लेट जिसमें हम आचमन अंग स्पर्श करने के बाद हाथ धोते हैं तो उसका अवशिष्ट जल डालने के लिए, और उसके अतिरिक्त एक कलश, उस कलश के अंदर जल रख लेंगे जल सिंचन के लिए। थोड़ी सी समिधाएँ आप एक्स्ट्रा अपने पास पास में रख ले, बीच में जब आवश्यकता पड़े तब उन समिधाओं को बीच बीच में आप लगाते जाएँ। और इसी प्रकार से कोई पंपलेट पुस्तक आदि आपके पास हैं तो पंपलेट पुस्तक आदि वैदिक नित्य कर्म विधि है, यज्ञ योग आयुर्वेद चिकित्सा पुस्तक है, कोई भी ऐसा छोटा सा इस प्रकार का कोई पंपलेट जो अभी होता है तो कोई भी चीज़ आप मंत्र के लिए पास में, वैसे हम आपके साथ साथ मंत्र पाठ करेंगे तो आज तो कोई आपको दिक्कत नहीं, तो इस प्रकार से मंत्र पाठ के लिए वो कर लिया। और सुगंधि आदि करने के लिए यज्ञ के उपरांत थोड़ा गूगल आदि औषधि आप पास में रख सकते हैं, गाय का घी और गूगल से बाद में हम धुनी करके पूरे एटमोस्फेयर को शुद्ध और सुगंधित करने के लिए हम करेंगे। तो इस प्रकार ये यज्ञ की पूर्व तैयारी आप सभी लोगों ने कर ली होगी। अब हम मंगलाचरण पहले ओमकार का उद्घास उद्घोष करते हुए, आचमन अंग स्पर्श करते हुए आज की इस यज्ञ को प्रारंभ करते हुए और 108 विशेष आहुतियां प्रदान करेंगे। तो आइए ब्रह्मांजलि में हाथों को रखते हुए ओ तीन बार ओंकार का उद्घोष करके हमने मंगलाचरण किया। अब राइट हैंड में, दाएँ हाथ की अंजलि में जल ले लेंगे। राइट हैंड में इस प्रकार से जल ले लीजिए और मंत्रोच्चारण के बाद इस जल का हमें पान करना है। ओम अमृतोपस्तरणमसि स्वाहा। दूसरी बार जल ले लेंगे। ओम अमृतापिधानमसि स्वाहा। तीसरी बार जल ले लेंगे। ओम सत्यं यशः श्रीर्मयि श्रीः श्रयतां स्वाहा। अब हाथ को धो लेंगे, हस्त प्रक्षालन कर लेंगे। जो छोटी सी प्लेट है उसमें अवशिष्ट जल को डाल दीजिए। हस्त प्रक्षालन करने के बाद अब बाएँ हाथ की अंजलि में जल लेंगे। पहले हमने दाएँ हाथ की अंजलि में, अब बाएँ हाथ में, लेफ्ट हैंड में जल लेकर के दाएँ हाथ की मध्यमा और अनामिका दो उंगलियों को जल में स्पर्श करते हुए, एक एक अंग का स्पर्श करते हुए, प्रभु से प्रार्थना करते हुए, उस अंग की पवित्रता, शुद्धिकरण और शक्ति की कामना करते हुए ओम वाङ्म आस्यस्तु, ओम नसोर्मे प्राणोऽस्तु, ओम अक्ष्णोर्मे चक्षुरस्तु, ओम कर्णयोर्मे श्रोत्रमस्तु, ओम बाह्वोर्मे बलमस्तु, ओम ऊर्वोर्म ओजोऽस्तु, ओम अरिष्टानि मिंगानि तनुस्तन्वा मे सह सन्तु। शरीर के सभी अवयवों के ऊपर, सभी अंगों के ऊपर जल का छिड़काव कर देते हैं। यह आचमन अंग स्पर्श की पवित्रीकरण शुद्धिकरण की प्रक्रिया संपन्न हुई।
अब आचमन अंग स्पर्श के पश्चात अब हम सीधा बैठते हुए, हाथ जोड़ते हुए ईश्वर स्तुति प्रार्थना उपासना के आठ मंत्रों का श्रद्धा भाव के साथ उच्चारण करेंगे। सभी लोग अपने अपने स्थान पे, अपने अपने घर में, जहां पर भी बैठे पूरे आप श्रद्धा भाव के साथ हाथ जोड़ते हुए, सीधे बैठते हुए आइए वेद मंत्रों का उच्चारण करते हुए ईश्वर की स्तुति प्रार्थना उपासना करते हैं। अथ ईश्वर स्तुति प्रार्थनोपासना। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव। ॐ हिरण्यगर्भः समवर्तताग्रे भूतस्य जातः पतिरेक आसीत्। सदाधार पृथिवीं द्यामुते मां कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ य आत्मदा बलदायस्य विश्व उपासते प्रसिसंयस्य देवाः। यस्य छायामृतं यस्य मृत्युः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ यः प्राणतो निमिषतो महित्वैक इद्राजा जगतो बभूव। य ईशे अस्य द्विपदश्चतुष्पदः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ ये नद्योरुग्रा पृथिवी च दृढा येन स्वस्तभितं येन नाकः। यो अन्तरिक्षे रजसो विमानः कस्मै देवाय हविषा विधेम। ॐ प्रजा आपतेन त्वदेतान्यन्यो विश्वा आजातानि परिता बभूव। यत्का आमास्ते जुहुमस्तन्नो अस्तु वयं स्यामपतयोरयीणाम्। ॐ स नो बन्धुर्जनिता सविधाता धामानि वेदभुवनानि विश्वा। यत्र देवा अमृतमानशानास्तृतीये धामन्नद्येरयन्त। ॐ अग्ने नय सुपथाराये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान्। युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठान्ते नम उक्तिं विधेम। इतीश्वरस्तुति प्रार्थनोपासना।
अब हम दीप प्रज्वलन करेंगे। तीन महाव्याहृतियों का उच्चारण करते हुए श्रद्धा भाव के साथ। आज यह भी हम सब लोगों की खुशी की बात है कि आज पहला ऐसा दिन है जो हम सब लोग एक साथ मिल करके और आज हमारे साथ कई अलग अलग जगहों से भारत में से तो जुड़े ही जुड़े हैं, विशेष करके हमारे नेपाल वासी भाई बहन भी बहुत बड़ी मात्रा में इसमें जुड़ रहे हैं और उसके साथ साथ अलग अलग और भी जगहों से जुड़ रहे हैं। उन सबको नमन वंदन प्रणाम करते हुए और आइए हम सब अपने अपने घर में अग्नि देवता का आह्वान करते हुए, अग्नि को प्रदीप्त करते हुए आज विशेष आहुतियां प्रदान कर इस प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करते हैं। ओम भूर्भुवः स्वः। अब श्रु के अग्रभाग में कपूर की टिकिया को रख लेंगे और दीपक के माध्यम से प्रदीप्त करते हुए वेदी के मध्य हमें हम रखेंगे। मंत्रोच्चारण के पश्चात अग्न्याधान करेंगे। ॐ भूर्भुवः स्वर्द्योरिव भूम्ना पृथिवीव वरिम्णा तस्या आस्ते पृथिवी देव यजनि पृष्ठे अग्निमन्नादमन्नाद्यायादधे। वेदी के मध्य में जो हमने रुई रखी उसके ऊपर कपूर की टीका रख दीजिए और दीपक को ईशान कोण पर रख दीजिए और अगले मंत्र के माध्यम से इसके ऊपर छोटी छोटी समिधा गाय के घी की आहुति देते हुए मंत्र के उच्चारण के दौरान एक क्रिया करते हुए इस अग्नि को हम प्रदीप्त करेंगे। ओम उद्बुध्यस्वाग्ने प्रतिजागृहे त्वमिष्टा पूर्ते सगं सृजेथामयञ्च अस्मिन् सदस्थे अद्युत्तरस्मिन् विश्वे देवाय यजमानश्च सीदत। अब हम समिधा दान करेंगे। जो तीन समिधाएं हमने आठ आठ अंगुल की रखी हैं। अब हाथ, दोनों हाथों से इसे प्रणाम मुद्रा में हम समिधा को पकड़ करके अब हम समिधा दान करेंगे मंत्रोच्चारण पूर्वक। ओम अयन्त एद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान् प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। अब दूसरी समिधा ले लेंगे। ओम समिधाग्निं दुवस्यत घृतैर्बोधयतातिथिम् आस्मिन् हव्या जुहोतन सुसविद्धाय शोचिषे घृतं तीव्रं जुहोतन अग्नये जातवेदसे स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। अब तीसरी समिधा ले लेंगे। ओम तन्त्वा समिद्भिरङ्गिरो घृतेन वर्धयामसि बृहच्छोचाय विष्ठ्य स्वाहा। इदमग्नये अङ्गिरसे इदन्न मम।
अब हम पंच घृत आहुति प्रदान करेंगे इस अग्नि को विशेष रूप से प्रदीप्त करने के लिए। ओम अयन्त एद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान्। प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। ॐ अयन्त एद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान्। प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। ॐ अयन्त एद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान्।
प्रजया
पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। ॐ अयन्त एद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान्। प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। ॐ अयन्त एद्म आत्मा जातवेदस्तेनेध्यस्ववर्धस्व चेद्धवर्धय चास्मान्। प्रजया पशुभिर्ब्रह्मवर्चसेनान्नाद्येन समेधय स्वाहा। इदमग्नये जातवेदसे इदन्न मम। यह हमने समिधा दान किया। समिधा दान के पश्चात अब हम जल सिंचन करेंगे। सबसे पहले वेदी के पूर्व दिशा में हम जल सिंचन दक्षिण से उत्तर की ओर करेंगे। ओम अदितेनुमन्यस्व। अब दूसरे मंत्र के माध्यम से वेदी के पश्चिम दिशा में हम दक्षिण से उत्तर की ओर जल सिंचन करेंगे। ओम अनुमतेनुमन्यस्व। अब वेदी के उत्तर दिशा में हम जल हम जल सिंचन करेंगे पश्चिम से पूर्व की दिशा में। ओम सत सरस्वत्यनुमन्यस्व।
सरस्वत्यनु
अब अगले मंत्र के माध्यम से उत्तर दिशा और पूर्व दिशा का कोण को ईशान कोण बोलते हैं, जहां पे हमने दीपक रखा है। उस कोण से प्रारंभ करते हुए परिक्रमा कर क्रम से पहले पूर्व दिशा में, फिर दक्षिण दिशा में, फिर पश्चिम दिशा में और उत्तर दिशा में जल सिंचन करते हुए फिर कलश को ईशान कोण पे ही छोड़ देंगे।
ॐ देव सविता प्रसुवयज्यं प्रसुवयज्यपतिं भगाय। दिव्यो गन्धर्वः केतपुः केतं नः पुनातु वाचस्पतिर्वाचन्नः स्वदतु। वेदी के चारों दिशाओं में जल सेंचन करके और ईशान कोण पे कलश को छोड़ देते। अब जल सिंचन के पश्चात आघारावाज्य भाग आहुति हम प्रदान करेंगे। वेदी के मध्य में जो प्रदीप्त समिधाएँ हैं, उसमें जो उत्तर दिशा में प्रदीप्त समिधा है, उसके ऊपर पश्चिम से पूर्व की ओर धारा बनाते हुए हम एक आहुति प्रदान करेंगे, पहली आहुति। और दूसरी दक्षिण दिशा में स्थित जो समिधा है, उसके ऊपर हम पश्चिम से पूर्व की ओर धारा बनाते हुए दूसरी आहुति देंगे। और फिर दो आहुति वेदी के मध्य में यह गाय की घी की हम आहुतियाँ देते हैं, इसको कहते हैं आघारा वाज्य भाग आहुति। आइए। ओम अग्नये स्वाहा, इदमग्नये इदन्न मम। ॐ सोमाय स्वाहा, इदं सोमाय इदन्न मम। ॐ प्रजापतये स्वाहा, इदं प्रजापतये इदन्न मम। ॐ इन्द्राय स्वाहा, इदमिन्द्राय इदन्न मम। ॐ अब आघारवाज्य भाग आहुति के पश्चात अब हम सामग्री की भी आहुति हम विशेष रूप से प्रदान करेंगे। पांच वाला स्टूडियो तैयार कर लो। अब हम सामग्री की भी विशेष आहुतियाँ प्रदान करेंगे। तीन उंगलियां मध्यमा, अनामिका और अंगुष्ठ, तीन उंगलियों से सामग्री लेते हुए हम विशेष पहले देव यज्ञ और फिर गायत्री यज्ञ हम करेंगे 108 आहुतियों के साथ। तो विशेष जो जड़ी बूटियां सामग्रियां हैं रोग विशेष के लिए हम करते हैं, तो ये जो आप देख रहे हैं रोग विशेष की हवन सामग्री, और सामान्य रूप से जैसे मैंने कहा आपको विषघ्न धूप जो वायु के पोषण के लिए, संवर्धन शोधन के लिए। आइए अब हम विशेष आहुतियां देते हैं। ओम सूर्यो ज्योतिर्ज्योति सूर्य स्वाहा। ॐ सूर्यो वर्चो ज्योतिर्वर्च स्वाहा। ॐ ज्योतिः सूर्य सूर्यो ज्योतिः स्वाहा। ॐ <clears throat> सजुर्देवेन सवित्रा सजुरुषसेन्द्रवत्या जुषाणः सूर्यो वेतु स्वाहा। ॐ भूरग्नये प्राणाय स्वाहा। इदमग्नये प्राणाय इदन्न मम। ॐ भुवर्वायवे पानाय स्वाहा। इदं वायवे पानाय इदन्न मम। ॐ स्वरादित्याय व्यानाय स्वाहा। इदमादित्याय व्यानाय इदन्न मम। ॐ भूर्भुवः भूर्भुवस्वरग्निवायवादितेभ्यः प्राणापानव्यानेभ्यः स्वाहा। इदमग्निवायवादितेभ्यः प्राणापानव्यानेभ्यः इदन्न मम। ॐ आपो ज्योतिरसोऽमृतं ब्रह्म भूर्भुवस्वरों स्वाहा। ॐ या मेधां देवगणः पितरश्च उपासते तया मामद्य मेधयाग्ने मेधाविनं कुरु स्वाहा। ॐ विश्वानि देव सवितर्दुरितानि परासुव यद्भद्रं तन्न आसुव स्वाहा। ॐ अग्नेनय सुपथा राये अस्मान् विश्वानि देव वयुनानि विद्वान्। युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठान्ते नम उक्तिं विधेम स्वाहा। यह हमने देव यज्ञ दैनिक अग्निहोत्र की विशेष आहुतियाँ प्रदान की। अब आइए 108 विशेष गायत्री मंत्र से आहुतियाँ प्रदान करते हुए आज इस पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में इस गायत्री यज्ञ को करते हुए विशेष रूप से इस प्रकृति के पोषण के प्रभु से प्रार्थना करते हुए, कामना करते हुए विशेष आहुतियाँ देंगे। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा।
भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। चालू रखिए। भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः एण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा।
भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा।
ॐ भूर्भुवः
भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा।
ॐ भूर्भुवः
स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा।
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा।
ॐ भूर्भुवः
स्वाहा तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि न प्रचोदयात् स्वाहा।
धियो यो न
ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात् स्वाहा। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात् स्वाहा। ॐ स्तुता मया वरदा वेदमाता प्रचोदयन्तां पावमानि द्विजानाम् आयुः प्राणं प्रजां पशुं कीर्तिं द्रविणं ब्रह्मवर्चसं मह्यं दत्त्वा व्रजत ब्रह्मलोकं स्वाहा। ॐ आब्रह्मन् ब्राह्मण ब्रह्मवर्चसि
जायताम्।
आराष्ट्रे राजन्यः शूर इषव्योतिव्याधे महारथो जायताम्। दोग्ध्रीर्धेनुर्वोढा नड्वा नासु सप्ते पुरन्धिर्योषा जिष्णुरथेष्ठाः। सभेयो युवास्य यजमानस्य वीरो जायताम्। निकामे निकामे न पर्जन्यो वर्षतु फलवत्यो न औषधयः पच्यन्ता। योगक्षेमो नः कल्पतां स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदं न मम। ॐ राष्ट्राय स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदं न मम। ॐ राष्ट्राय स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदं न मम। ॐ राष्ट्राय स्वाहा। इदं राष्ट्राय इदं न मम।
यह हमने विशेष 108 आहुतियाँ गायत्री मंत्र से देते हुए विशेष यज्ञ को संपन्न किया। अब हम इस यज्ञ जो हमने किया उसमें कोई न्यूनता रह गई, कोई अधिकता हो गई, कोई दोष हो गया, कोई भूल हो गई, तो प्रभु से क्षमा याचना की प्रार्थना करते हुए अब हम स्विष्टकृत आहुति प्रदान करेंगे। आपके पास कोई मिष्ठान्न है तो उस मिष्ठान्न को आप ले सकते हैं और मिष्ठान्न के साथ आप घी की आहुति दे, अन्यथा खाली गाय के घी की आहुति देकर के इस स्विष्टकृत आहुति को प्रदान करेंगे। इसमें सामग्री की आहुति नहीं देते। और इसके पश्चात हम एक प्राजापत्य आहुति प्रदान करेंगे। उसमें परमपिता परमात्मा को, प्रजापति को हम मन ही मन उच्चा विचार करते हुए, उच्चारण करते हुए हम घी की आहुति प्रदान करेंगे। तो सबसे पहले मिष्ठान हो तो उसकी, अन्यथा केवल घी की घी की आहुति और दूसरी घी की आहुति। ॐ यदस्य कर्मणोत्यरेरिचं यद्वा न्यूनमिहाकरम् अग्निस्तत्स्विष्टकृद्विद्यात् सर्वं स्विष्टं सुहुतं करोतु मे। अग्नये स्विष्टकृते सुहुतहुते सर्वप्रायश्चित्ताहुतीनां कामानां समर्धयित्रे सर्वान्नः कामान् समर्धय स्वाहा। इदमग्नये स्विष्टकृते इदन्न मम। प्राजापत्य आहुति। ॐ स्वाहा। इदं प्रजापतये इदन्न मम। अब हम पूर्ण आहुति प्रदान करेंगे सामग्री के साथ घी की आहुति प्रदान करते हुए, एक ही मंत्र का तीन बार उच्चारण करते हुए। ॐ सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ॐ सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। ॐ सर्वं वै पूर्णं स्वाहा। पूर्णाहुति के पश्चात आइए सभी लोग सीधा बैठते हुए, हाथ जोड़ते हुए, अग्नि देवता से प्रार्थना करते हुए, संपूर्ण विश्व की मंगल कामना करते हुए। ॐ सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामयाः, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुःखभाग् भवेत्। हे ईश सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी।
सब हो निरोग भगवन, धन धान्य के भंडारी। सब भद्र भाव देखे, सन्मार्ग के पथिक हो। दुखिया न कोई होवे, सृष्टि में प्राण धारी। हे नाथ सब सुखी हो, कोई न हो दुखारी। सब हो निरोग भगवन, धन धान्य के भंडारी। त्वमेव माता च पिता त्वमेव, त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव, त्वमेव विद्या द्रविणं त्वमेव, त्वमेव सर्वं मम देव देव, त्वमेव सर्वं मम देव देव। ॐ शांति शांति शांति। ओम। इस प्रकार पूरे भाव के साथ, श्रद्धा के साथ आज हमने यह विशेष 108 आहुतियाँ प्रदान करते हुए विशेष औषधियाँ जो पर्यावरण के पोषण के लिए, पर्यावरण के संवर्धन के लिए, शोधन के लिए उपयुक्त होती हैं, उस गाय और के घी और सामग्री की आहुतियाँ प्रदान करते हुए आज के इस यज्ञ को हम सबने संपन्न किया अपने अपने घर के अंदर करते हुए। और अगले क्रम में हमारे साथ जुड़े हैं पूज्य स्वामी विप्रदेव जी महाराज। मैं उनसे निवेदन करता हूँ आज के इस पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में हम सबको अपने यज्ञ के प्रति जो आशीर्वचन और विशेष महत्वपूर्ण बात है उसको हमारे सामने रखेंगे पूज्य स्वामी जी।
योग साधकों को, यज्ञ साधकों को सादर नमन प्रणाम। आज का यह जो विशेष हमने यज्ञ किए पाँच जून, जो कि एक विश्व पर्यावरण दिवस के रूप में मनाया जाता है और जिसके माध्यम से एक संकल्प लेते हैं हम कि कैसे अपनी यह जो प्रकृति माता है, मदर नेचर है, वसुंधरा है, इसको हम स्वच्छ बनाएं, सुंदर बनाएं। और इसके लिए 1972 में एक परियोजना इस प्रकार से तैयार की गई कि यह जो मदर नेचर है, यह जो वातावरण है, एटमॉस्फेयर है, जो कि दिनों दिन कहीं ना कहीं हमारे कारण ये, अ, विखंडित होती जा रही है, जो प्रकृति माता है उसका दोहन होता जा रहा है, तो उसको कैसे हम पुनः संरक्षित बनाएं, क्योंकि प्रकृति की सुरक्षा में ही हमारी सुरक्षा है। तो इस प्रकार से 1974 में पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाया गया और उस समय से लेकर आज तक हम मनाते आ रहे हैं। लेकिन यदि इसका परिणाम देखा जाए, जो मना रहे हैं, क्या इसके माध्यम से कुछ कंट्रोल कर पाएँ, क्या इस अभियान के माध्यम से कोई जन जागरूकता आ पाई? तो इसमें यदि कहें, देखें धरातल पर तो बहुत कम परिणाम, अ, ला पाया है, क्योंकि उस प्रकार से जिस प्रकार से हम विकास कर रहे हैं, उस विकास के अंधी दौड़ में जैसे पूज्य स्वामी यज्ञदेव जी बता रहे थे कि हमारा जो विकास वो विनाश के लिए ना हो, बल्कि और उन्नति के लिए हो, प्रकृति माँ के संरक्षण के लिए हो। तो हमको विचार करना पड़ेगा, सोचना पड़ेगा कि हम यदि स्वस्थ रहना चाहते हैं, हम यदि हमेशा के लिए आरोग्य, नैरोग्य, निरामय को प्राप्त करना चाहते हैं, तो उसके लिए प्रथम आवश्यक है वो है यह प्रकृति माता, जो कि पंच महाभूतों से निर्मित है, पृथ्वी, अप, तेज, वायु, आकाश। तो ये जब तक सुरक्षित नहीं है, जब तक ये संतुलित नहीं है, व्यवस्थित नहीं है, जिस पृथ्वी से हम निरंतर अन्न ले रहे हैं, जिस जल का हम सेवन कर रहे हैं, पान कर रहे हैं, जिस वायु का भी हम निरंतर श्वास के माध्यम से, इनहेल के माध्यम से हम धारण कर रहे हैं, और जिस ऊर्जा से हमारा यह जो शरीर है, देह कलेवर गात्र तनु है, ये चल रहा है निरंतर, और जिस खुले आकाश में हम भ्रमण कर रहे हैं, स्वतंत्र रूप से विचरण कर रहे हैं, तो हम लाभ तो ले रहे हैं, परंतु क्या हम उस लाभ के बदले हम उसको भी संरक्षित करने के लिए कुछ अपना, अ, कर्तव्य कर्म कर पा रहे हैं? तो हम यदि देखते हैं तो हम किसी भी प्रकार से ऐसे कोई एक्टिविटीज़ हम नहीं कर रहे हैं जिससे कि हम इस धरती माँ को हम सुरक्षित रख पाएँ, हम इस पंच महाभूतों को हम बैलेंस बना पाएँ। और इसके बैलेंस के बिना हम कभी भी अपने आप को स्वस्थ बना ही नहीं सकते। आज देख रहे हैं चारों ओर जो कोरोना का माहौल है, अब उसके पश्चात अब एक दूसरी महामारी जो बीमारी ब्लैक फंगस, वाइट फंगस जैसे ये रोग आ, आ चुका है। तो ये सब किसके कारण है? यदि मूल में जाए हम तो सभी इन पंच महाभूतों के अनबैलेंस के कारण से है, इनके दोहन के कारण से है। और इस स्थिति में यदि हम अपने आप को स्वस्थ रखें तो असंभव सा है। तो इसीलिए हमारे ऋषियों ने कहा, इसीलिए हमारे भारतीय संस्कृति में ये सभी ग्रंथों में, सभी शास्त्रों में ये बात कही गई कि यज्ञो वै श्रेष्ठतमं कर्म अयम यज्ञो भुवनस्य नाभि कहा गया है। और होत्री सदनम हरितम हिरण्ययम कि जो हवन करने वाला यज्ञ करता है, याज्ञिक है, यजमान है, वो सभी प्रकार के धन धान्यों से, ऐश्वर्यों से पूरित हो जाता है, वो सभी प्रकार से जो पुण्य है उससे युक्त हो जाता है। तो इसलिए हम प्रतिदिन हवन करें और ये हमारी जीवनचर्या नहीं अपितु तो दिनचर्या है कि जैसे हम सुबह उठते ही प्रथम हम आ, जल पीते हैं, जल पान करते हैं, फिर अन्य और जो अपने दैनिक कर्तव्यों को हम करते हैं, शौच करते हैं, स्नान करते हैं, भोजन ग्रहण करते हैं, वैसे ही हमारा एक सूक्ष्म आहार भोजन ये अग्नि है, इससे उत्पन्न जो औषधि या मेडिकेटेड एयर है, ये जिससे एक तो वातावरण तो शुद्ध होता ही है और उस वातावरण में जब हम इनहेल एक्सहेल करते हैं, श्वास प्रश्वास करते हैं, तो उससे जो औषधीय, जो प्राण वायु, जो सुगंधित रोगनाशक पुष्टिवर्धक जो वायु है, उसको जब हम ग्रहण करते हैं तो हमारे अंतःकरण, हमारे चित्त चेतना और मस्तिष्क से लेकर पैर के अंगुष्ठ तक संपूर्ण जो सेल्स है वो पूरा एक्टिविटीज़ हो जाता है, उसमें कार्य का संचालन हो जाता है। तो इससे हम हमेशा एक सुरक्षा कवच में रहते रहते हैं। इस जो औषधि वायु है, तो हमको विचार करना पड़ पड़ेगा, हमको सोचना पड़ेगा कि हम कैसे इस मदर नेचर को सुरक्षित बना पाएँ, कैसे इसके लिए हम प्रयास करें। तो उसके लिए अलग-अलग स्तर पर कर ही रहे हैं, परंतु उतना पर्याप्त नहीं है जितना हम उपयोग ले रहे हैं। आप चारों ओर देख रहे हैं जो फैक्ट्रियाँ जिससे अनेक जो पैथोजन्स जो गैसें निकल रही हैं, जो हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही नुकसानदायक है। जितने ये व्हीकल्स दिनों दिन जो जंगल है, वन है, उसका दोहन हो रहा है, कटाई हो रही है।
जो कि एक बैलेंस बनाने के लिए करीब 33 प्रतिशत इस भूधरा में जंगल होना चाहिए, वो आज ह्रास होते होते 19 प्रतिशत केवल बच चुका है। तो ऐसी स्थिति में हम क्या प्रयास कर पा रहे हैं? हम हर देश में गवर्नमेंट के माध्यम से ये नियम बनाया जाता है कि प्रकृति माता को सुरक्षित बनाए, लेकिन वो केवल जुबानी बातें हो जाती है, वो केवल दिखाने के लिए हो जाती है, लेकिन उसके आगे संरक्षण के लिए जो है नाना प्रकार के जो केमिकल जो पॉल्यूशन है, रेडिएशन पॉल्यूशन है, जो प्लास्टिक के कारण से निरंतर जो जल स्तर और अन्य सभी जो वायु प्रदूषित हो रहे हैं। आज जो शहर है दिल्ली जैसे, उसमें रहने वाले प्रत्येक व्यक्ति, छोटे बच्चे से लेकर बूढ़े तक सभी 20 सिगरेट के बराबर धुआं पीता है। अब देख लीजिए ऐसी स्थिति, और उसके कारण से जो हमारी आयु है दिनों दिन क्षरण उसका होता जा रहा है, दिनों दिन वो घटता जा रहा है, और इसके कारण से करीब पाँच वर्ष आयु दिल्ली में रहने वाले लोग और उनके आसपास एनसीआर में रहने वाले सभी की ये घटती जा रही है। तो ऐसी स्थिति में, और ये सिर्फ दिल्ली ही नहीं, जो एक इस प्रकार से पत्रिका है जो रिपोर्ट करने वाले, निरीक्षण करने वाली ग्रीन ग्रीन पीस, तो इस के रिपोर्ट के माध्यम से एक सर्वे किया गया कि पूरे आ, दुनिया में, पूरी दुनिया में करीब 20 ऐसे देश हैं जो सबसे अधिक पॉल्यूटेड एरिया में आ, आते हैं। तो उन्हें 20 में यदि देखें तो केवल भारत में करीब 13 ऐसे शहर हैं जो सबसे अधिक पॉल्यूशन से युक्त हैं, प्रदूषित हैं। भारत के ही 13 ऐसे शहर जहां सबसे अधिक प्रदूषण पाया गया। तो ऐसी स्थिति में, और एक और ऐसे सर्वे जो यदि हम डब्ल्यू एच ओ के अनुसार से देखें तो वो तो मानता है कि भारत के ऐसे कोई भी शहर नहीं है जो प्रदूषण से अछूता हो, अर्थात हर शहर प्रदूषित है आज। तो ऐसी स्थिति में कैसे हम इन प्रदूषणों से अपने आप को सुरक्षित रखें, अपने आप को हम व्यवस्थित रखें, तो हमको वापस पुनः अपनी संस्कृति की ओर आना पड़ेगा। यह जो अपना यज्ञ है, यह जो आयुर्वेद है, योग है, जो मदर नेचर से जुड़ने का एक प्रक्रिया है, वो इन्हीं के माध्यम से हो सकता है। तो हम अपनी संस्कृति की ओर लौटें और चारों ओर हम सुंदर एक आने वाले पीढ़ियों के लिए और अपने लिए हम वातावरण तैयार करें, सुंदर भारत बनाएं। यदि हम एक एक व्यक्ति संकल्प ले लें कि हम अपने घर में यज्ञ करेंगे, अपने आसपास ऐसे औषधीय पौधों का रोपण करेंगे, औषधीय वृक्षों का रोपण करेंगे, जिससे कि इस जो सृष्टि चक्र है इसको हम सुचारू रूप से चला पाएँ। तो निस्संदेह निश्चित ही हम अपने इस भारत वर्ष को पुनः हम गौरवशाली प्रदान कर सकते हैं। और एक मनुष्य जो हम यहाँ जो देह कलेव गात तनु लिए हम जो इस धरा धाम में आए हैं, तो उसका एक ही तभी प्रयोजन सिद्ध होगा जब हम इस नेचर मदर जो धरती माता है, प्रकृति माता है, इसके लिए हम कुछ करें। तो हम एक संकल्प लें कि यह जो दिवस केवल दिवस ना हो, बल्कि ये हमारा प्रतिदिन एक जीवनचर्या हो, प्रतिदिन का एक दिनचर्या हो, तभी हम इस संकल्प का लाभ ले पाएंगे। इस जो विश्व पर्यावरण दिवस है इसका तभी हम वास्तविक में हम साक्षी कहला पाएंगे। तो मैं पुनः आप सभी को नमन करता हूँ, वंदन करता हूँ कि आप इस याज्ञिक संस्कृति, भारतीय संस्कृति से जुड़कर अपने अपने प्रयास से इस भारत भूमि को वैभवशाली बनाने के लिए तत्पर हैं। तो सभी को मैं पुनः नमन करता हूँ, वंदन। और इस धरती माता के जितने भी सेवक हैं उन सभी को भी मेरा नमन, प्रणाम। ओम।
अच्छे से हो रहा है। तीन साल के बाद मेरा बच्चा अब चलना भी शुरू कर दिया है और उसने बोलना भी शुरू कर दिया है। धन्यवाद।
यज्ञ भारतीय संस्कृति का मूल है।
तो आइए हम संकल्प लें, संसार के श्रेष्ठतम कर्म यज्ञ को अपनाएं। पिंड और ब्रह्मांड में संतुलन कायम करने वाले यज्ञ को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं एवं प्रकृति मां के प्रति अपने ऋणों को अदा करें।
विश्व स्वास्थ्य का एक नारा, यज्ञ से होगा जग उजियारा। भारतीय संस्कृति की अमूल्य विरासत यज्ञ की महिमा को जानने हेतु वैदिक चैनल पर प्रतिदिन प्रातः एवं सायं साढ़े ग्यारह बजे यज्ञ महिमा कार्यक्रम से जुड़ें। विशेष जानकारी हेतु संपर्क करें। मोबाइल नौ शून्य छह आठ पाँच छह पाँच तीन शून्य छह।